हर्याना के पानिपत नगर निगम आज कल भ्रष्टाचार का अड़ा बन गया है कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों के पार्षदों पर आरोप लगते रहे हैं निगम के अधिकारियों के छवी काफी खराब है और निगम में गुडबाजी के चलते जनता पिस रही है इसी पर देखिए आज की हमारी बड़ी बहस भ्रष्टाचार जिन्दा है तो नगर निगम में भ्रष्टाचार जिन्दा है लेकिन ये हमें क्यूं कहना पढ़ रहा है और कौन इसका जिम्मेदार है इस पूरे मसले पर करेंगे विस्तार से चर्चा एक बेद खास पैनल इस वक्स पानिपत इस्टूडियो से हमारे साथ जुड़ चुका है उनका तारूप आप से करा दें सरदार भूपेंदर सिंग पूर मेर पानिपत नगर निगम के हमारे साथ जुड़ गए उनकी शव्यात्रा धुमधाम से निकालने के शहर में चर्चा हो रही है इधर पूर मेर ने ये तमाशा किया तो उधर कमिशनर ने मिलने पर कह दिया कि जाओ जराब देखो आपके वार्ड में काम तो शुरू हो गया है मसला अकर है क्या इस रिपोर्ट में देखिए पानिपत यू तो एतिहासिक और टेक्स्टाइल सिटी के नाम से मशूर है पर राजनीतिक और प्रशास्निक तोर पर यहां के नगर निगम की कारपनाली और ब्रश्टाचार के आरोपों ने पूरे पांच साल तक निगम के हाउस को अकाड़ा बनाई रखा हाउस कोंग्रेस और बीजेपी की राजनीति में ऐसा उलजा कि अफसरों ने इसे हाथो हाथ कैश किया इसलिए यहां के अफसर राजनीतिक दबाव और भष्टाचार के चींटों से हमेशा दागदार रहे यही वज़े रही कि पूरु मेयर और बीजेपी के नेता भूपेंदर सिंग ने बुधवार को पानिपत नगर निगम के अफसरों की शव यात्रा दूम धाम के साथ निकाली रास्ते में करीब डेड़ किलोमेटर की यात्रा में शहर के लोगों का कोतूहल देखने लाइक था निगम दफ्तर पर पहुँचे पूरु मेयर को कमिशनर ने सूचित किया जनाब आपका काम शुरू हो गया है पहुचो बहस भी खूब हुई गर का खड़ा है वो भी तो बरते हों गई है तो सड़के खड़े भी तो नहीं किया पानी पर तो उनका घर है गोरतलभे की शहर में सफाई कूड़ा उठाने और अब तो स्ट्रीट लाइट के नाम पर भी लाखों करोड़ों खर्च हुए पर इसकी उपयोगिता नजर नहीं आ रही ब्रश्टा चार के भी खूब आरोप लगे पूरो परधान मंतरी राजीव गांधी के उस बयान की दिल्ली से जब विकास कारें और योजनाओं के लिए एक रुपया चलता है तो उसका 15 पैसे ही खर्च होता है पचासी पैसे बीच में ही हजम कुछ लोग पानिपत नगर निगम की तुलना इसी ब्रश्टा चार से कर रहे हैं पानिपत नगर निगम के अफसर ठेकेदार और उनके राजनितिक सनक्षक सभी इस हमाम में नंगे हैं यानि पानिपत नगर निगम का तमाशा शहर की 6 लाख जनता ने खूब देखा अब नतीजा आने की बारी है सेयोगी कपिल के साथ वेंदर कतुरिया टोटल ने उस पानिपत बीरो तो कहीं न कहीं कुछ न कुछ गड़बड जरूर है और शायद इसी गड़बड की वज़े से हमें कहना पड़ता है कि भरष्टाचार जिन्दा है क्योंकि सरकार बीजेपी की ये इसलिए पहला सवाल दुशंद भट जी आफी से होगा कि नगर निगम में आखर ये हो क्या रहा है क्यों हमें ये कहना पड़ रहा है कि भरष्टाचार जिन्दा है क्यों ये शव्यात्रा निकाली जा रही है पानीपत के अंदर नगर निगम की स्पूरी कारपड़ानी को लेकर आकर ये सब हो क्या रहा है और इसका कोई ठौर है कहीं रुकेगा ये सब दुशंद भट ये पानीपत नगर निकम की बद उत करते है हक्यों पानीतं आदिकाली पानीपत vol worked जब जनपर्ती नीवे वद्यवर्ट जाएगा, नगतिक में घाल से नगतिकickंग ये इंणी बातुंद की साथ करें है, जब जनपर्ती के लिए नगतिक हमने लाविए ये झानकिन, तक पानीपत की अगीवूर्स्ता के विविएह नहीं है। कौंग्रेस जिम्मेदार है तो कौंग्रेस इस सवाल हो जाए गया जए मुकेश्ट टेजा जी यह क्या सिर्फ बीजएपी और कंग्रेस की पॉलिटिक्स है कि इसकी टोपी उसके सर और उसकी टोपी इसके सर उनोंने आप पर आरोप लगा दी आप क्या कहते हैं जहां तक मतलके द्रश्टाचार की बात है जो नगर लियों में तिर्टाइस एस त्रैक्त में संशोधन में पावर मेंनी चाहिए थी पार्चिदों को और मेर को, वो एक भी पावर, एनिस्टेटेटि या फाइनेंशन, अजर टेंडर करता है तो कमिशियर करता है, अजर वरक तो मुकेश जी जब जब चुनाओं में आप जाएंगे निगम पार्शात के तो जन्ता से क्या कहेंगे, कि हमारे पास तो कुछ नहीं करने के लिए करने के लिए कुछ नहीं है आधा नहीं है, करने के लिए विकास नगाज कर नहीं हो रहा है उसके लिए Congress में सद्धे अवाज उख आई, जहां तक रेश्टा चार्ग है, गुपेंदर जी बीजेपी में है, तो यह श्रुध आत्रा निकाल रहे हैं वह बात कर रहे हैं, वह ब बचाई ना आपने आपके साथ आये तो आपने बचाई ना इस बात को सुविकार करिए दुशन भट बचाई ना इस बात को सुविकार को सुविकार को सुविकार करें लेकिन उससे पहले शेर से आपको इस चर्चा में शामिल कर रहे हैं और आप से भी समझने की कोशिश करें कि यह जो पानी पत में हो रहा है क्या इसे मालने कि सर्फ यह बीजेपी कॉंग्रेस का कहीं न कहीं एक 2020 मैच है यह दरसल अभी इसकी गेन उसके पाले में और उसकी गेन उसके पाले में शेर सिंग पाले में यह दरसल थे पाले में आपस में आरों लगाते हैं ना दीजेपी की नीच साथ ना नीची साथ है सर्दार भूपेंदर सुग्ञ एक वज़े है क्यूं ये इतना हंगामा वरपरा ये तैय हो गया है कि तैय हो गया है कि क्या बीजेपी और कॉंग्रेस कोई भी किसी का भी पढ़ला भारी हो, सरकार किसी की भी हो, नगर निगम में काम नहीं होगा आप कह रहे हैं ब्रश्टाचार हो रहा, लेकिन सवाल आप से भी पूछा जाएगा कि आखिर जब आप मेर थे, तब इस्तिक किस तरीके से थी, और उसके बाद आप मेर जब नहीं है जब नीचे का जो सिस्टम है, वो मुकेश्ट उटेज़ा वाली बात बिल्कुल ठीक है कि सारे की सारी पावर जूंसी है, वो कमिशनर, M.E.J. इनी के पास है कोई भी पार्शद या कोई भी मेर, किसी के साइन नहीं होते, ये तो अब आके, अभी कुछी दिन पहले, B.J.P. सरकार के अंदर, ये जो M.C. के साइन होते हैं, वो भी किसी किसी के होते हैं, हर एके नहीं होते रही बात काम की होने की या ना होने की जब हम कॉंग्रस में थे मेर थे जब हम तब भी हम जो काम कराते थे तर डंके की चोट पर कराते थे आज भी जो काम हो रहा है सरकार की मैं फिर बता रहा हूं नीती और नियत में बिल्कुल फरक नहीं है पिर ये शवयात्रा क्यों निकालनी पड़ी अगर काम हो ही राये डंगे की चोट पर आपके के शब्दों में समझें तो क्या जरूतान पड़ी कि शवयात्रा निकालनी पड़ी हैं ताकि हमारे वाड में हमारे शेर में काम हो यही बात मैं अदिकारियों को कैसा हूँ जब सरकार इतना पैसा दे रही है तो आप अच्छा काम करके अपना भी नाम कुमाई और पानी पत का भी नाम कुमाई दुशेंद भर्ट क्या यही एक बड़ी वज़ा है कि जो अफसर शाही है वो बहुत जादा हावी हो गई इससे पहले भी खटर सरकार तक पे यह एजाम लगते रहे कि जो अफसर शाही है वो बहुत जादा हावी हो रही है और कहीं न कहीं उस पर नकेल कसपाना खटर सरकार क लिए मुश्किल हो रहा का है बात मिलने के बार कि घञा करें ऑगण को fine यह कैते हैं के भार्तना पार्टी में नहीं को भार्तना पार्टी से सवह minha ऴृतर टेस्ता चारसल गता होताँ जर्द को मुझे असवेखियर का सभ्सन्ग का अगार्नजाश्ट करने हैं यह का लजा गए अन्गे कहा है वेखियत अखियोो लेकिन हम रहते होरा फॉत है तक पहले देने के लिए मुझे खुशता है कि प्रिपिया करने वजश्विया पर रिकाला, मैं इसको एसोगनिया माता हूँ, क्योंकि समयधानी माचा है, नकर निका में समयधानी वह चीज है, वज़िधानी की रच्छा है, उसके वह में त्रिकुल एजेक्टिक लेकर दिया ठीक है, सरदार भुपेंदर सिंग, क्या वाकई यही वज़े है कि दरसल अफसर शाही की समस्या नहीं है, जिस बात को आप कह रहे हैं, कुछ और ही मसला है, या इसे यूं समझें कि राजीव गांधी ने जिस तरीके से पूर प्धार मंतरी ने कहा था कि 100 पैसे में से 15 पै है, यह भी पराने जख्मों को भूले नहीं है, और इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि इनके वाड के अंदर बगैर टेंडर के, लाको रुपे के, मिट्टी पढ़के, सड़क शुरू हो जाती है, जहां पर टेंडर भी नहीं होता, जब बात बता चलता है, तो उन ट हो के, जब मेरे को कल शव यातरा निकालना पड़ा, रात को ग्यारा बज़ इसका वर्कोटर भी जाता है, मतलब क्या दबाव में मेरे को काम किराने पड़ते हैं, इनके वाड के अंदर बगैर टेंडरों के भी काम हो जाते हैं, हमारे वाड के लिए हमारे को लड़के काम क तिस से के बात करते हैं उसी को कर बुजरते हैं इसमी क् squad hear हो धूझ की जाना है जानता है और successes भूंक तीसे की में जबाब दीजिए चक निरिक्षण में भी नगर निगम में खामिया पाई गई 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 अलावा सी एम इसकौइड ने भी जब जांच परताल की अपना वहां पर दोरा किया तब भी गईबड़िया मिली इंसारी बातों को नकार दे दुशन भट कौन जिम्मेदार है फिर दुशन भट कौन जिम्मेदार है तो नगर निगम के अंदर चुन आप जीट कराएगे और जिन्हों ने जिस प्रकार के दिगारियों के साथ नहीं विजए पी के नहीं है उसमें मुकेश तुटे जाई मुकेश तुटे जाई क्या मान लें जिस तरीके से जो बात दुशन भट कह रहे हैं कि सारे फसाद की जड़ है वो दरसल कॉंग्रेस है इस पूरे भिष्टाचार की मुकेश तुटे जाई इस पूरे जाई मुकेश तुटे जाई का इनके पास है लेकिन जो चीज हो रही है वो सब के सामने है और जैसे काम हो रहे है वो भी सब के सामने है शेर सिंग क्या ये पॉलिटिकल एक इस्टेंट है ये कि BJP कॉंग्रेस को कोस लेगी, कॉंग्रेस BJP को कोस लेगी, इनके पार्शद उन पर और उनके पार्शद इनको, इन सब के बीच क्या आपको लगता है कि सिर्फ एक सियासत हो रही है जिसमें इने लों कहीं न कहीं पूछा जाएगा ना कि इने लोग क्या कर रही है जो शवयात्रा भरष्टा चार की सरदार भुपेन सिंग निकाल रहे हैं इने लोग कहा है फिर सदाब जहां तक सदाब बेकर सिंग का सवाल है वो एक अच्छे इंसान है लेकिन जिस पार्टी में रखके हैं उनको सोगा नहीं डेटी अगर ये काम नहीं करते तो इनने लोग उसके लिए परसासम का गिराओ परेगी और उनको कोट रेगी लेकिन दोनों पार्टिया आपस दोने के बादे 20 मन को डोग कर सकते हैं और ऐसे ऐसे वाड है इनके अंदर बगैर परिकिस्टिया अपनाए हुए नूस्पल्स कॉर्बेस्टे के अधिकारियों ने कारिये करवाए हैं लेकिन जहां से कमिस्टन और भृष्टाचा नहीं मिलता वहां के लोग आप इस बात क अधियार है तो फिर वो नकेल क्यों नहीं कसी जा रही किस बात का इंतजार हो रहा है आफिर उसकी नकेल और देरे देरे कस्नी चालू हो गई है क्या एक्शन हो गया सर्दार भृष्टाचार की बार बार बात हो रही है और हमें भी कहना पड़ रहा है कि नहीं पानी पत नगर निगम में दरसल जो भृष्टाचार का जिनने वो बहुत बड़ा होता जा रहा है और अब वो कहीं न कहीं आवाम को ही डसना शुरू कर रहा है प्रदेश की अगर हम आवाम की बात करें खासकर पानीपत नगर निगम की बात कर रहे हैं और तो पानीपत का ही हम अगर जिक्र करें तो इस भरष्टाचार का दंश वहां के रहने वाले लोगों को कितना भुगतना पड़ रहा है सरदार भुपिंद सिंग सरदार भुपिंद सिंग सवाल आप से है कि जिस भरष्टाचार की हम बात कर रहे हैं उस भरष्टाचार का खामियाजा पबलिक को कितना भुगतना पड़ रहा है उसके विकास के काम कहां कहां कितने अठके हुएं जो बादे किये गए थे काम तो पानी पत के अंदर मैं फिर वही बात कहना चाहता हूँ कि जो काम पहले हम सफाई का मुद्ध ले लें कि 48 लाक रुपे का अंदर पानी पत की सारी सफाई का जो डंपिंग का काम था 48 लाक रुपे का था हैं आज वही काम सरकार हमारी इतना पैसा दे रही कि हमने वही काम एक कोरूड प्लस का दे दिया सफाई के डेर आज भी वही के वही हैं तो मैं कैसे मान लोग बरस्टाचाहर नहीं हैं जब 48 लाक रच लाक अपे के अंदर वह काम हो रहा है उसके बावजूद भी नगर नि समय की कमी है मेरे पास फाइनल कमेंट आपका कि वाकई पैसा जो है वो जाता है लेकिन उसका जो उपयोग है जो सदुपयोग है वो जमीन पर नजर नहीं आता और ये बात वहां के आवाम भी कह रही है जिम्मेदार यहां पे भी गड़माने लोग बैठे हुए वो भी इसी बिल्कुल इसको एक्ट कर रहा है जब अरे तो सर कौन उस प्रॉब्लम का समधान निकालेगा जब भाते जन्ता पार्टी के निगम पार्ज़र उनावजीत का सदर में पहुंचेंगे और भाते जन्ता पार्टी का मेरिश चाहते बोड़ेगा नहीं दो पार्ट मेरे और उ ये वो जवाब नहीं है दुशन बेटा आप बहुत अच्छी तरह समझ रहें कि ये सवाल का सटीक जवाब नहीं है दरसल ये आपने एक पॉलिटिकल जवाब दिया है कि जब हम भाहुमत में होंगे तब इस्तिती बदलेगी बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी और सरद पत को ही डसना शुरू कर दिया और इसका असर आने वाले समय में चुनाओं में आवाम जरूर देगी